अध्याय तीन, आरंभिक नगर। पुराने भवन का संरक्षण। जसपाल और हरप्रीत अपने घर के पास की गली में क्रिकेट खेल रहे थे। उन्होंने देखा कि कुछ लोग उस खंडहर घर की तारीफ कर रहे थे, जिसे गली के बच्चे भूतहा घर कह रहे थे। एक ने कहा, इसकी वास्तुकला को देखो, क्या आपने कहीं लकड़ी पर इतनी सुंदर नक्काशी देखी है? दूसरी महिला ने कहा, हमें मंत्री जी को पत्र लिखकर कहना चाहिए कि इस खूबसूरत घर को सुरक्षित रखने के लिए इसकी मरम्मत कराने की व्यवस्था करें। यह सब सुनकर जसपाल और हरप्रीत सोचने लगे, इस पुराने खंडहर से लोगों का इतना लगाव क्यों हो सकता है? हड़प्पा की कहानी। अक्सर पुरानी इमारतें अपनी कहानी बताती है। लगभग डेढ़ सौ साल पहले जब पंजाब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी, तो इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पूरा स्थल मिला, जो आधुनिक पाकिस्तान में है। उन्होंने सोचा कि यह एक यह ऐसा खंडर है जहाँ से अच्छी ईंटें मिलेगी। यह सोचकर वे हड़प्पा के खंडरों से हजारों ईंटें उखाड़ने ले गए, जिससे उन्होंने रेलवे लाइन बिछाई। इससे कई इमारतें पूरी तरह नष्ट हो गई। इसके बाद लगभग अस्सी साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थान को ढूंढा और तब पता चला कि यह खंडहर उपमहाद्वीप में सबसे पुराने शहरों में से एक है। चूँकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए बाद में मिलने के मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों को में जो इमारतें और चीज़ें मिली थी, उसे हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। इस शहर का निर्माण लगभग सैंतालीस सौ वर्ष साल पहले हुआ था। पुरानी इमारतों को तोड़कर उनकी जगह नए भवन बनाए जाते हैं। क्या तुम्हें लगता है कि पुरानी इमारतों को सुरक्षित रखना चाहिए? इन नगरों की विशेषता क्या थी? इस नगर इन नगरों में से कई दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया था। प्रायः पश्चिमी भाग छोटा था लेकिन ऊंचाई पर बना था और पूर्वी हिस्सा बड़ा था लेकिन निचले इलाकों में था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने नगर दुर्ग कहा और निचले हिस्से को निचला नगर कहा। दोनों हिस्सों की चार दीवारियाँ पक्की ईंटों से बनाई जाती थी। इनकी ईंटों इतनी अच्छी पक्की थी कि हजारों सालों बाद आज तक उनकी दीवारें खड़ी रही है। दीवार बन बनाने के लिए ईंटों की चिकनाई इस तरह रखते थे कि दी दीवारें खूब मजबूत रहें। कुछ नगरों के कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई। मिसाल के तौर पर मोहनजोदड़ो में खास तालाब बनाया गया था, जिसे पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा। इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था। इसमें पानी का रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई थी। इस सरोवर में दो तरफ से उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई थी और चारों ओर कमरे बनाए गए थे। इसमें भरने के लिए पानी कुएँ से निकाले जाते थे। उपयोग के बाद इसे खाली कर दिया जाता था। शायद वहाँ विशिष्ट नागरिक विशेष अवसरों पर स्नान किया करते थे। कालीबंगा और लोथल जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड मिले हैं, जहाँ संभवतः यज्ञ किए जाते होंगे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े बड़े भंडार गृह मिले हैं। ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों, भारत के गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब प्रांतों में मिले हैं। इन सभी स्थलों से पुरातत्वविदों को अनोखी वस्तुएँ मिली हैं, जैसे मिट्टी के लाल बर्तन जिन पर काले रंग के चित्र बने थे, पत्थर के बाट, मुहरे, मन के तांबे के उपकरण और पत्थर के लंबे ब्लेड आदि। उपमहाद्वीप के आरंभिक नगर। देखिए झेलम नदी ये रही जो सिंधु में आके मिलती है और झेलम नदी से चेनाब नदी मिल रही है, रावी नदी मिल रही है। राखीगढ़ी, कालीबंगा, गंगेरीवाल, मोहनजोदारो, सो सोतकाको, चन्हुदड़ो, धौलावीरा, सुतका सुरकोटदा, लोथल, महान स्नानागार, हड़प्पा महान स्नानागार जो मोहनजोदारो में मिला है। भवन, नाले और सड़कें। इन नगरों नगरों के आ, के घर आमतौर पर एक या दो मंजिला होते थे। घर के आँगन के चारों ओर कमरे बनाए जाते थे। अधिकांश घरों में एक अलग स्नानागार स्नानागार होता था और कुछ घरों में कुएँ भी होते थे। कई नगरों में ढके हुए नाले थे। इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। हर नाली में हल्की ढलान होती थी ताकि पानी आसानी से बह सके। अक्सर घरों की नालियों को सड़क की नालियों से जोड़ दिया जाता था, जो बाद में बड़े नालों में मिल जाती थी। नालों के ढके होने के कारण इनमें जगह जगह पर मेन हॉल बनाए गए थे, जिसके ज़रिए इनकी देखभाल और सफ़ाई की जा सके। घर, नाले और सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके के से एक साथ किया ही जा जाता किया जाता था। यहाँ पर वर्णित घरों और पिछले अध्याय में वर्णित घरों में तुम्हें क्या अंतर दिखाई देता है? कोई दो अंतर बताओ। हड़प्पा के नगरों में ईंटों की चिनाई। नगरीय जीवन। सबसे ऊपर मोहनजोदड़ो की एक सड़क और उसमें बना नाला, ये है नाला, नाला के ऊपर ढका हुआ है।
ऊपर एक कुआँ, बाईं ओर बाईं ओर नीचे हड़प्पा की मोहर है। ये कुआँ भी है यहाँ पे और हड़प्पा की मोहर है। इस मोहर पर ऊपर के चिन्ह खास लिपि में है। इसकी बात हो रही है। उपमहाद्वीप में पाए गए लेखन का यह प्राचीन उदाहरण है। विद्वानों ने इसे पढ़ने की कोशिश की है, लेकिन अभी भी, अभी तक पढ़ नहीं, अभी तक यह पता नहीं चल पाया है कि इसका अर्थ क्या है। दाईं ओर पक्की ईंटों से खिलौने हैं। नगरीय जीवन। हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहती होगी। यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगरों की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते थे। ये संभवतः यहाँ के शासक थे। यह भी संभव है कि ये शासक लोगों को को भेज कर दूर दूर तक धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य उपयोगी चीज़ें मंगवाते थे। शायद शासक लोग खूबसूरत मनकों तथा सोने चांदी से बने आभूषण जैसी कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे। इन नगरों में लिपिक भी होते थे जो मोहरों पर तो लिखते ही थे और शायद अन्य चीज़ों पर भी लिखते होंगे जो बच गई, बच नहीं पाई है। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहते थे जो अपने घरों या किसी उद्योग स्थल पर तरह तरह की चीज़ें बनाते रहे होंगे। लोग लंबी यात्रा भी करते थे और वहाँ से उपयोगी वस्तुएँ लाते थे और साथ ही साथ ही लाते थे सुदूर देशों की किस्से कहानियाँ। मिट्टी से बने कई खिलौने भी मिले हैं जिससे बच्चे खेलते रहे होंगे। नगरों में रहने वाले लोगों की एक सूची बनाओ। क्या इससे कुछ ऐसे लोग हैं जो मेहरगढ़ जैसे गाँव में रहते थे? ऊपर पत्थर के बाट। कितने ध्यान से और उपयुक्त तरीकों से बाटों का बनाया गया है। इसे चर्ट पत्थर से बनाया गया था। इन्हें शायद बहुमूल्य पत्थर और धातुओं को तोलने के लिए बनाया गया होगा। मध्य में बाएँ मन के। इनमें से कई कार्नेलियन पत्थरों से बनाए गए थे। पत्थरों को काट और तराश के मनके बनाए गए हैं। इसके बीच छेद किया गया, गए थे ताकि धागा डालकर माला बनाई जा सके। इसकी बात हो रही है। मध्य में दाएँ पत्थर के धारदार फलक, नीचे दाएँ कढ़ाईकार वस्त्र, एक महत्वपूर्ण व्यक्ति की पत्थर से बनी मूर्ति जो मोहनजोदड़ो से मिली है, इसमें उसे कढ़ाईकार वस्त्र को पहनाए दिखाया गया है। ये देखिए, वस्त्र पहना हुआ कढ़ाईकार।
मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मोहरें बना, बनाते थे। इन आयताकार मोहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिले हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग की डिजाइन किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। अध्याय में तुमने जिन गाँवों के बारे में पढ़ा है, वहाँ भी धातु का उपयोग होता था। क्या वे पत्थर के बाट बनाते थे? सॉरी, ऊपर छूट गया। नगर एवं शिल्प। आओ अब कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में अध्ययन करें जो हड़प्पा के नगरों से प्राप्त हुए हैं। पुरातत्वविदों को जो चीज़ें चीज़ें वहाँ मिली है, उनमें अधिकतर पत्थर, शंख, ताम, तांबे, कांस्य, सोने, चांदी जैसी धातुएँ बनाई जाती थी। तांबे और कांस्य के औजार, हथियार, गह, गहने और बर्तन बनाए जाते थे। सोने और चांदी से गहने और बर्तन बनाए जाते थे। यहाँ मिली सबसे आकर्षक वस्तुएँ मनके, बाट और फलक है। संभवतः सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। मोहनजोदड़ो के से कपास के के कपड़े के टुकड़े के अवशेष चांदी के एक फूलदान से ढके तथा अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं। पक्की ईंट तथा फेयोन से बनी तकलियाँ सूत कताई का संदेश देती है। तक इसके अधिकांश वस्तुओं का निर्माण विशेषज्ञ ने किया था। विशेषज्ञ उसे कहते हैं जो किसी खास चीज़ को बनाने के लिए खास प्रशिक्षण लेता है, जैसे पत्थर तराशना, मनके चमकाना या फिर मोहरों पर पच्चीकारी करना आदि। पृष्ठ छब्बीस के चित्र पर देखें, मूर्ति का चेहरा कितने आकर्षक ढंग से बनाया गया है और उसकी दाढ़ी कितनी अच्छी तरह दर्शाई गई है। यह किसी विशेष मूर्तिकार का ही काम हो सकता है। हर व्यक्ति विशेषज्ञ नहीं हो सकता था। हमें यह पता नहीं कि क्या सिर्फ पुरुष ही ऐसे कामों के प्रशिक्षण हासिल करते थे या फिर केवल महिलाएँ ही। शायद कुछ महिलाएँ और पुरुष दोनों ही इस काम के दक्ष थे। फेयोन्स पत्थर और शंख प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन फेयोन्स को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। बालू या स्फटिक पत्थरों को चूर्ण की गोंद में मिलाकर उससे वस्तुएँ बनाई जाती थी। उसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती थी। इस चिकनी परत के रंग प्राय नीले या हल्के समुद्री रंग के होते हैं। फयोन्स में से मनके, चूड़ी, बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे। कच्चे माल की खोज में कच्चे माल उस पदार्थ को कहते हैं जो प्राकृतिक रूप से मिलते हो या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, जैसे कि लकड़ी या धातुओं के अयस्क प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल है। इनसे फिर कई तरह की चीज़ें बनाई जाती थी। मिसाल के तौर पर किसानों द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं, जिससे बाद में कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा में लोगों की को कई चीज़ें मिली वहीं मिली थी, लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी आदि बहुमूल्य पत्थरों जैसे पदार्थों का वे दूर दूर से आयात करते थे।
हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान से करते थे। यहाँ तक कि पश्चिम एशियाई देशों में ओमान से भी तांबे का आयात किया जाता था। कांसा बनाने के लिए तांबे से के साथ मिलाई जाने वाली धातु टीन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात आधुनिक कर्नाटक और बहुमूल्य पत्थर का आयात गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। नगरों में रहने वालों के लिए भोजन। लोग नगरों के अलावा गाँवों में भी रहते थे। वे अनाज उगाते थे और जानवर पालते थे। किसान और चरवाहा ही शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि हड़प्पा के लोग गेहूँ, दाल दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाते थे। जमीन की जुताई के लिए हल का प्रयोग इस एक नई बात थी। हड़प्पा काल के हल तो नहीं बच पाए हैं, लेकिन प्रायः लकड़ी से लकड़ी से बनाए जाते थे। लेकिन हल के आकार के खिलौने मिले हैं। इस क्षेत्र में बारिश कम होती है, इसलिए सिंचाई के लिए लोगों ने कुछ तरीके अपनाए होंगे। संभवतः पानी का संचय किया होगा और ज़रूरत पड़ने पर उसे फसलों की सिंचाई की जाती होगी। हड़प्पा के लोग गाय, भैंस, भेड़, बकरियाँ पालते थे। बस्तियों के आसपास तालाब और चारागाह होते थे, लेकिन सूखे महीने में मवेशियों के झुंड को चारा पानी की तलाश में दूर दूर तक ले जाया जाता था। वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियाँ पकड़ते थे और हिरन जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। चीज़ों चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह कैसे ले जाया जाता था? इन चित्रों को देखो, एक खिलौना और दूसरी दूसरी एक मुहर। क्या तुम बता सकते हो कि हड़प्पा के लोग यातायात के लिए किन साधनों का प्रयोग करते थे? पिछले अध्याय में क्या तुम तुमको पहिए वाले वाहनों की जानकारी दी गई है? बच्चों का खिलौना हल आज हम चलाने वाले ज़्यादातर किसान पुरुष होते हैं। हमें ज्ञात नहीं है कि क्या हड़प्पा में भी यह प्रथा थी हल के खिलौना। गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर सूक्ष्म निरीक्षण। कच्छ के इलाके में खरीद बेतर किनारे धौलावीरा नगर बसा था। वहाँ साफ पानी मिलता था और जमीन उपजाऊ थी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे, वहीं धौलावीरा नगर के को तीन भागों में विभक्त किया गया था। धौलावीरा नगर तीन भागों में। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवारें बनाई गई थी। इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहाँ सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में गुदा पाया गया।
इन अभिलेखों को संभवतः लक, लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते हैं। गुजरात की खंभात की खाड़ी में मिलने वाले साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर ऐसे स्थान ऐसे स्थान पर बसा था जहाँ कीमती पत्थर जैसे कच्चा माल आसानी से मिल जा मिल जाता था। यह पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। इस नगर में एक भंडार गृह भी था। इस इस भंडार गृह से कई मोहरें और मुद्रांकन मुहरबंदी गीली मिट्टी पर दबा दबाने के लिए उनकी छाप मिले हैं। लोथल का बंदरगाह, यह बड़ा बंदरगाह लोथल का बंदरगाह रहा होगा, जहाँ समुद्र के रास्ते आने वाली नावें रुकती थी। संभवतः यहाँ पर माल चढ़ाया उतारा जाता होगा। लोथल का बंदरगाह, गुजरात। यहाँ पर एक इमारती लकड़ी मिली है जहाँ संभवतः मनके बनाए बनाने का काम होता था। पत्थरों के टुकड़े, अधबने मनके, मनके बनाने वाले उपकरण और तैयार मनके भी यहाँ मिले हैं। मुद्रा, मोहर और मुद्रांकन या मोहरबंदी। मोहरों का प्रायः प्रयोग सामान से भरे उन डिब्बों तथा थैलों को चिन्हित करने के लिए किया जाता था जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। थैलों को बंद करने के बाद उनके मुहानों पर गीली मिट्टी पोत कर उस उस पर मुहर लगाई जाती थी। मुहर की छाप को मुहरबंदी कहते हैं। अगर यह छाप टूटी हुई नहीं होती थी तो यह साबित हो जाता था कि सामान के साथ छेड़छाड़ नहीं हुई है। आज भी मोहरों का प्रयोग होता है। पता लगाओ कि मोहरों का उपयोग किस लिए किया जाता है। सभ्यता के अंत का रहस्य, सिंधु घाटी सभ्यता के अंत का रहस्य। लगभग उनचालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। अचानक लोगों ने इस नगरों को छोड़ दिया। ले, लेखक मुहर और बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर से कच्चा माल का आयात काफ़ी कम हो गया। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कच्चे ढेर के कचरे के ढेर बनने लगे। जल निकासी प्रणाली नष्ट हो गई और सड़कों पर ही झुग्गीनुमा घर बनाए जाने लगे। यह सब क्यों हुआ, कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियाँ सूख गई थी। अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था। इसका कारण ये हो सकता है कि ईंट पकाने के लिए ईंधन की जरूरत पड़ती थी। इसके के अलावा मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों को चारागाह और घास वाले मैदानों समाप्त हो गए होंगे। कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई, लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं होता कि सभी नगरों का अंत कैसे हो गया, क्योंकि बाढ़ और नदियाँ सूखे सूखने का असर कुछ ही इलाकों में हुआ होगा। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब में बस्तियाँ उजड़ गई। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई और छोटी बस्तियों में जाकर बसने लगे। इसके लगभग चौदह सौ साल बाद न, नए नगर के विकास हुआ। इसके बारे में तुम अध्याय पाँच और छः आठ में पढ़ोगे। कल्पना करो, तुम अपने माता पिता के साथ चार सौ साल पहले लोथल के मोहनजोदाड़ो की यात्रा कर रहे हो। यह बताओ कि तुम यात्रा कैसे करोगे? तुम्हारे माता पिता यात्रा के लिए अपने साथ क्या क्या ले जाएँगे और मोहनजोदाड़ो में तुम क्या देखोगे? तांबा राजस्थान से, सोना कर्नाटक से, टीन अफ़गानिस्तान से, बहुमूल्य पत्थर गुजरात से प्राप्त हुए हैं।